Welcome to Cyber Aware Hub. आप IP address के बारे में तो जानते ही होंगे। Internet का उपयोग करने के लिए IP address बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, लेकिन Internet के उपयोग के लिए एक और बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है MAC address यानी Media Access Control Address, जिसके बारे में आप लोगों ने कम ही सुना होगा। तो चलिए MAC address के बारे में और MAC Spoofing के बारे में जानते हैं। cybersecurity में MAC Spoofing एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। MAC address का full name media access control address है। नेटवर्क में सभी डिवाइस का एक यूनिक MAC address होता है, जिसे फिजिकल एड्रेस भी कहा जाता है। यह हर डिवाइस का परमानेंट एड्रेस होता है, जिसकी मदद से हर डिवाइस नेटवर्क से जुड़ी होती है। MAC address किसी भी हार्डवेयर डिवाइस का आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है। यह 12 डिजिट का हेक्साडेसिमल नंबर होता है, जो दो दो के पेयर में होता है। MAC address की साइज 48 बिट्स होती है। हर एक डिजिट में शून्य से नौ और ए से एफ कैरेक्टर ही हो सकता है। जैसे अगर MAC address में के कैरेक्टर है तो वह MAC address गलत होगा। फर्स्ट थ्री पेयर डिवाइस के मैन्युफैक्चरर की डिटेल्स बताते हैं। जनरली MAC address बदला नहीं जा सकता है, लेकिन आगे हम आपको यह बताएंगे कि इसे बदला भी जा सकता है, जिसे MAC Spoofing कहा जाता है। MAC address का यूज हम एक सिंपल एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए आपके घर में एक ही राउटर है और बहुत सारे यूजर इस राउटर का यूज करना चाहते हैं, लेकिन यहाँ सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि Internet सर्विस प्रोवाइडर एक राउटर पर एक ही IP address दे सकता है। इस हिसाब से सभी को बारी बारी से एक एक करके Internet का यूज करना पड़ेगा और यदि एक समय में एक से ज्यादा यूजर नेटवर्क से जुड़ जाए तो एक का डाटा दूसरे को दिखने लग जाएगा और ये तो बिल्कुल ऑकवर्ड सिचुएशन हो जाएगी। इस दिक्कत को दूर करने के लिए MAC address का यूज किया जाता है। इसकी मदद से राउटर यह पता लगा सकता है कौन से यूजर को कौन सा डाटा दिखाना है। जब भी आपका फोन राउटर से कनेक्ट होता है तब वो अपना MAC address राउटर को शेयर करता है, जिससे राउटर को समझ में आता है कि कौन कौन से फोन कनेक्टेड है और क्या रिक्वेस्ट कर रहे हैं। MAC address का इसके अलावा सबसे बड़ा फायदा यह है कि इसके बेस पर हम किसी भी डिवाइस को ब्लॉक कर सकते हैं। मान लीजिए आपका कोई अनवांटेड फ्रेंड है जो आपका वाईफाई यूज करना चाहता है, लेकिन आप उसको Internet यूज नहीं करने देना चाहते हैं, तो इस सिचुएशन में पासवर्ड बदलने के बजाय उसका MAC address ब्लॉक कर सकते हैं, जिसके बाद पासवर्ड पता होने के बावजूद वह Internet यूज नहीं कर पाएगा। बड़ी बड़ी वेबसाइट भी किसी अननोन यूजर को ब्लॉक करने के लिए MAC address का ही यूज करती है, जिसके बाद आप उस वेबसाइट पर कितने ही फेक अकाउंट बना ले सभी के सभी ब्लॉक हो जाएंगे। इसके बचने का सबसे आसान उपाय यह है कि आप अपना MAC address चेंज कर ले। लेकिन आप सोच रहे होंगे कि MAC address कैसे चेंज हो सकते हैं, यह तो परमानेंट होता है।
हाँ, MAC Address परमानेंट होता है, लेकिन हम एक वर्चुअल MAC Address भी बना सकते हैं। इस प्रोसेस को बोलते हैं MAC spoofing. MAC address आप एक सिंपल कमांड से चेंज कर सकते हैं। आप गूगल पर सर्च करेंगे तो मिल जाएगी। वैसे MAC spoofing का यूज किसी इलीगल काम के लिए नहीं करना चाहिए। MAC Address चेंज करने से पहले हम यह तो पता लगा ले कि MAC Address कैसे फाइंड किया जाता है। MAC Address एक सिंपल कमांड से फाइंड किया जा सकता है। विंडोज सिस्टम के लिए कमांड प्रॉम्प्ट में आईपी कॉन्फिग बटा ऑल टाइप करके एंटर दबाना है। आपको 12 डिजिट का MAC Address शो हो जाएगा। आईओएस सिस्टम के लिए टर्मिनल में if config टाइप करके एंटर करना है और ईथर के सामने जो 12 डिजिट का नंबर है वही MAC Address होता है। आई होप आपको वीडियो जरूर पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें और आपको अगर कोई कंफ्यूजन हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.